तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लागे, तू मेरा कोई ना।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस वीडियो को मैंने YouTube पे अपलोड करा था 17 मार्च 2023 को और आज का जो डेट है वो है 19 मार्च। यहाँ पे मैं आप लोगों को डेट भी कंफर्म करवा देना चाहता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यानी कि इस वीडियो को YouTube पे अपलोड किए हुए मुझे दो दिन हो चुका है और यहाँ पे मुझे कोई भी कॉपीराइट क्लेम स्ट्राइक नहीं आया है। तो मैंने इस चीज से कैसे बचा वो मैं आपको इस वीडियो पे step by step lofi song बनाने के लिए बताने वाला हूँ और आप लोगों को मैं यहाँ से इस सॉन्ग को प्ले करके भी दिखा देता हूँ कि ये बनने के बाद किस तरीके का लगता है। तो यहाँ से मैं इसको प्ले करता हूँ तो आप लोग देख सकते हो यूट्यूब पे मुझे ये ले गया और सुन सकते हो।
तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लागे, तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लागे।
तो देख सकते हो यहाँ पे आप जब लोफी सॉन्ग में कन्वर्ट करोगे तो कुछ इस तरीके का आपका ये बन करके तैयार होगा। तो अब इसको बनाना कैसे है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए ओपन कर लेना है आपको अपना Chrome browser. Chrome browser open करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे सर्च करना है L O F I lofi लिख करके आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो एक ऑप्शन आ जाता है इमेज का, इस पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो आपके सामने बहुत सारा बैकग्राउंड निकल करके आ चुका है। सिंपली आप अपने वीडियो के लिए जो भी बैकग्राउंड यूज करना चाहते हो यहाँ से आपको जो भी अच्छा लगता है सिंपली आप उसको यहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो एग्जाम्पल के लिए मैं ये वाला बैकग्राउंड ले रहा हूँ, तो सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे विजिट का ऑप्शन दिख जाता है। एक और तरीका जो कि आप इसको डाउनलोड कर सकते हो वो आता है तो ठीक है, आपको उस तरीके से आप इसको डाउनलोड कर लेना। किसी तरीके से भी डाउनलोड करो, बस वो फोटो आपके गैलरी में आ जाना चाहिए। तो मैं यहाँ पे इसके वेबसाइट पे विजिट कर लिया हूँ। विजिट करने के बाद यहाँ से ये फोटो देख सकते हो मिल गया मुझे। सिंपली इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है फ्री डाउनलोड, यानी कि इस पे कोई भी कॉपीराइट क्लेम स्ट्राइक नहीं आएगा। ये पिक्साबे का वेबसाइट है जो कि हम लोगों को फ्री में फोटोज वीडियोस प्रोवाइड करता है, बिल्कुल कॉपीराइट फ्री, ठीक है। तो सिंपली हम यहाँ पे फ्री डाउनलोड पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपसे रिजोल्यूशन पूछेगा, तो जो भी रिजोल्यूशन में चाहिए सिंपली सेलेक्ट करके यहाँ सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको एक कैप्चा पूछेगा, तो इसको सिंपली वेरीफाई करेंगे। यहाँ पे टिक लगाना है। टिक लगाने के बाद सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे तो ये फोटो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। अब यहाँ से हम लोगों ने कर लिया फोटो को सेव, बैकग्राउंड को। अब हम लोगों को चाहिए एक सॉन्ग जिसको हम लोग लोफी में कन्वर्ट करेंगे।
तो आप किसी भी सॉन्ग को डाउनलोड कर सकते हो कोई भी वेबसाइट से या फिर यूट्यूब से, कहीं से भी आपके पास एक सॉन्ग होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है कि सॉन्ग को कहाँ से डाउनलोड करें तो आप मुझे इस इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, यूजर नेम ये रहा, वहां पे मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे नहीं बता सकता क्योंकि सॉन्ग को कैसे डाउनलोड करना वो बताना यूट्यूब पे इलीगल है, तो प्लीज इस चीज को थोड़ा समझो और आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, वहां से मैं आपको गाइड कर दूंगा। आप वहां से किसी भी सॉन्ग को डाउनलोड कर सकते हो, दुनिया में कोई सा भी सॉन्ग हो आपको वहां से वो सॉन्ग मिल जाएगा, ठीक है। बस आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, गाइड मैं कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं हम लोगों ने कर लिया बैकग्राउंड को भी डाउनलोड और मान करके चलो कि मैंने यहाँ पे सॉन्ग को भी डाउनलोड कर लिया। तो उसके बाद ओपन, आपको ओपन कर लेना है अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन। तो मैं अब आपको लेकर के चलता हूँ फुल स्क्रीन पे ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। ओके, तो अब आप लोगों को ओपन कर लेना है अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन। तो ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ से रेशियो सेलेक्ट कर लेना, सोलह रेशियो नाइन ये वाला जो कि ये सिलेक्टेड है। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली नीचे यहाँ क्रिएट पे आपको क्लिक कर देना है, तो आपके सामने आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोगों को सिलेक्ट कर लेना है एक बैकग्राउंड जो कि हम लोगों ने सॉन्ग को डाउनलोड करा उसके क्लेम, कॉपीराइट क्लेम को बाईपास करेगा। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ग्रीन इफेक्ट एक वीडियो ले रखा है। अगर आपके पास ये वीडियो नहीं है तो इसका लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप लोग वहां से डाउनलोड कर लेना। और अगर डाउनलोड करने में भी कोई दिक्कत आ रहा है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, वहां से मैं आपको गाइड कर दूंगा। तो सिंपली इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो नीचे ये स्क्रीन पे आ चुका है। तो सिंपली आपको यहाँ कोने में ये कट का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली यहाँ कट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आएंगे इसके स्टार्टिंग पॉइंट पे जहां से ये इफेक्ट स्टार्ट होता है। आने के बाद अब हम लोगों को ले लेना है यहाँ पे सॉन्ग, जो सॉन्ग को हम लोगों ने डाउनलोड करा है उस थर्ड पार्टी वेबसाइट की मदद से। तो सिंपली सॉन्ग को लेने के लिए यहाँ पे एक ऑडियो का ये ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इधर स्क्रॉल करोगे तो सबसे नीचे ये फोल्डर का ऑप्शन आएगा। उसके बाद आप लोगों ने उस सॉन्ग को जिस भी फोल्डर में डाउनलोड करके रखा यहाँ पे वो फोल्डर आपको दिख जाएगा। तो मेरा ये डाउनलोड्स वाले फोल्डर में इसमें जाऊंगा एंड ये देख सकते हो यहाँ पे मेरा सॉन्ग पड़ा हुआ है। तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ये प्ले हो जाएगा। तो सिंपली आपको इसको अपने नीचे यहाँ पे ऐड करने के लिए यहाँ पे आपको ये प्लस का ऑप्शन दिख रहा है, ये वाला, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे देख सकते हो यहाँ पे आपका नीचे ये सॉन्ग ऐड हो चुका है। सॉन्ग ऐड होने के बाद सिंपली यहाँ पे आपको कट वाले पे क्लिक कर देना है। अभी हम लोगों का ये सॉन्ग लोफी में कन्वर्ट नहीं हुआ है, ये एक पहला स्टेप है। आप लोग सिंपली मुझे फॉलो करते जाओ स्टेप्स को, आप लोफी सॉन्ग बिल्कुल ही बना पाओगे, ठीक है। तो सिंपली इस सॉन्ग को सिलेक्ट करेंगे, देख सकते हो सिलेक्ट करा मैंने। सिलेक्ट करने के बाद आएंगे इस सॉन्ग के लास्ट पॉइंट पे। लास्ट पॉइंट पे आने के बाद देख सकते हो यहाँ पे हमारा इस सॉन्ग का ये लास्ट पॉइंट है और ये जो ग्रीन स्क्रीन हम लोगों ने लिया है ये बड़ा है, ठीक है। तो हम लोग ये फालतू पार्ट्स को यहाँ से कट कर देंगे। तो यहाँ पे आने के बाद सिंपली ग्रीन स्क्रीन को सिलेक्ट करना है, ये वाले को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाता है ट्रिम एंड स्प्लिट, ये वाला। सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा ट्रिम राइट, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो देख सकते हो फालतू का जो पार्ट था वो कट हो चुका है। इतना करने के बाद सिंपली आपको यहाँ से बैक कर लेना है। बैक करने के बाद आपको इसको सबसे पहले एक्सपोर्ट कर लेना है। ये हम लोग इसलिए कर रहे हैं ताकि इसमें जो भी कोई क्लेम वगैरह हो वो यहाँ से बाईपास हो जाए। तो इसको एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपली ऊपर कोने में देखो यहाँ पे एरो का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप जो भी रिजोल्यूशन में अपने सॉन्ग को बनाना चाहते हो टू के, फोर के, टेन एटी पी, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेना। मैं इसको टेन एटी पी कर रहा एंड सिंपली यहाँ पे सेव एज वीडियो पे क्लिक कर देंगे। तो ये हमारे गैलरी में सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। अभी ये लोफी सॉन्ग बन करके तैयार नहीं हुआ है, ये सिंपली एक पहला स्टेप था, ठीक है, जो कि हम लोगों ने कंप्लीट करा है। तो यहाँ पे वेट करते हैं जब तक ये हमारे गैलरी में सेव हो जाता है। और अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं करा तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। और आप लोग अगर चैनल पे नए हो और कॉपी पेस्ट रिलेटेड कंटेंट बनाना चाहते हो तो आप लोग मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। मैं अपने चैनल पे कॉपी पेस्ट रिलेटेड वीडियोस लाते रहता हूँ। और यहाँ से मैं इस वीडियो के कोई भी पार्ट को कट नहीं करने वाला, देख सकते हो ये सेव हो रहा है। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा लेकिन मैं इस पार्ट को कहीं से भी कट नहीं कर रहा, ठीक है, ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। तो जब तक ये एक्सपोर्ट हो रहा है तब तक मैं आप लोगों को यहाँ पे एक स्टोरी चैनल दिखा देना चाहता हूँ जिसका नाम है लक्ष्मी स्टोरी वॉइस। ये लिख के सर्च करोगे तो आपके सामने ये वाला चैनल आ जाएगा। इसका लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, तो आप लोग उस लिंक पे क्लिक करके इनके चैनल पे जरूर से विजिट कर लेना। अब बात करते हैं, देख सकते हो आप लोग यहाँ पे इन्होंने अपने चैनल पे साठ वीडियोस अपलोड करें और इनका सिर्फ चौदह सब्सक्राइबर्स हुआ है। बात करते हैं इनके वीडियोस की, तो देख सकते हो रेगुलर बेसिस पे ये अपने चैनल पे वीडियोस अपलोड कर रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हो दो दिन पहले, एक दिन पहले, लेकिन व्यूज इनका काफी ज्यादा कम है। अब मैं आपको यहाँ से वीडियोस प्ले करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से ये कॉपी पेस्ट करके अपने चैनल पे वीडियोस डाल रहे हैं और आप भी इस तरीके से कॉपी पेस्ट करके अपने एक नया चैनल बना सकते हो और उससे आप अच्छी खासी अर्निंग भी कर सकते हो। तो यहाँ से मैं कोई भी वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ से मैं प्ले करता हूँ।
रामायण सुविचार। एक धर्म का ज्ञान रखने वाले लोग सत्य को ही सर्वोत्तम धर्म मानते हैं। दो सुख और दुख जीवन का हिस्सा है। आप हमेशा।
तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो ये कॉपी पेस्टेड कंटेंट है और इस तरीके का चैनल भी हंड्रेड परसेंट मोनेटाइज होता है। तो आप लोग भी इस तरीके का एक नया चैनल बना सकते हो और प्लीज़ आप लोग इनके चैनल लक्ष्मी स्टोरी वॉइस को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना ताकि इनका चैनल भी धीरे धीरे ग्रो होना स्टार्ट हो जाए। तो चलते हैं अब हम लोग अपने वीडियोस की तरफ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये थोड़ा सा और आ गया है, थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं जब तक ये कम्प्लीटली यहाँ पे एक्सपोर्ट होकर के हमारे गैलरी में सेव हो जाए। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो ये हमारे गैलरी में सेव हो चुका है। तो सिंपली यहाँ से आपको बैक करना है, फिर से बैक करना है एंड यहाँ पे आपको सिंपली न्यू प्रोजेक्ट पे फिर से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको रेशियो सेलेक्ट कर लेना है सोलह रेशियो नाइन ये वाला। उसके बाद सिंपली नीचे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद अब हम लोग लेंगे अपने लोफी सॉन्ग का बैकग्राउंड, जो कि हम लोगों ने फोटो को डाउनलोड करा था। तो सिंपली उस फोटो को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे मेरा फोटो है, इस पे सिंपली क्लिक करके इसको मैंने देख सकते हो सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको कोने में यहाँ कट का ऑप्शन दिख रहा है, कट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इस फोटो को सिलेक्ट करना है और आपका सॉन्ग जितना भी बड़ा होने वाला है इस तरीके से इसको खींच करके बड़ा कर देना है। तो एग्जाम्पल के लिए मैं इसको दो से तीन मिनट का खींच करके बड़ा कर लेता हूँ। आपका भी सॉन्ग जितना बड़ा होने वाला आपको इस तरीके से खींच लेना और बड़ा कर लेना। बड़ा कर लेने के बाद आ जाना इसके स्टार्टिंग पॉइंट पे। यहाँ से देख सकते हो ये स्टार्ट है। स्टार्टिंग पॉइंट पे आने के बाद अब हम लोग लेंगे ग्रीन इफेक्ट में जो हम लोगों ने सॉन्ग डाल करके अभी एक्सपोर्ट किया था, तो उसको लाने के लिए सिंपली आपको यहाँ लेयर पे क्लिक करना है, उसके बाद मीडिया पे क्लिक करना है एंड चले जाना है अपने जहाँ पे भी आपने उसको सेव करा है। तो यहाँ पे मेरा देख सकते हो काइनमास्टर वाले फोल्डर में ये सेव है और यहाँ से इसको हम ग्रीन वाले को सिलेक्ट कर लेंगे। अब इसमें मेरा सॉन्ग भी है और ये ग्रीन स्क्रीन का इफेक्ट भी है। तो सिंपली इस ग्रीन इफेक्ट को हटाने के लिए इसको सेलेक्ट कर सेलेक्ट करके रखना, इसको देख सकते हो, इसको यहाँ से स्लाइड करोगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा स्प्लिट स्क्रीन, ये वाला ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली ये वाले रेक्टेंगल वाले व्हाइट कलर का जो है इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो ये आपके फुल स्क्रीन में ये ऐसे हो जाएगा। इतना करने के बाद सिंपली आपको एक बार बैक करना है। बैक करने के बाद थोड़ा सा और नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा क्रोमा की, ये वाला ऑप्शन। तो सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको इसको घटा बढ़ा सकते हो। इसको मैं यहाँ पे थर्टी पे रख रहा ताकि देखने में ज़्यादा अच्छा लगे। थर्टी पे इसको रखना है और इसको आपको सेवेंटी पे इस तरीके से कर लेना है। करने के बाद इसको यहाँ से बैक करेंगे और अभी भी ये लोफी सॉन्ग में कन्वर्ट नहीं हुआ है। ये हम लोगों ने सेकेंड स्टेप को कंप्लीट करा। आप लोग मेरे स्टेप्स को फॉलो करते जाओ। कैसे हम लोगों को क्लेम को बाईपास करना है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, तो आप लोग मुझे बस फॉलो करते जाओ। अब मैं आपको यहाँ से प्ले करके दिखाता हूँ कि किस तरीके का ये बना है अभी फिलहाल, लेकिन अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, तो मैं आपको प्ले करके सुना देता हूँ।
तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लागे तू मेरा को
तो देख सकते हो ग्रीन इफेक्ट में हम लोगों का इस तरीके से कुछ था। ये जो स्क्रीन पे आपको ये ऐसे करके इफेक्ट दिख रहा है ये था। अब ये एक साइड से दिख रहा है, सिर्फ इस साइड से दिख रहा है। अभी हम लोगों को इसको इस साइड भी लाना है ताकि देखने में और ज्यादा थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगे। तो उसके लिए आपको आ जाना स्टार्टिंग पॉइंट पे। स्टार्टिंग पॉइंट पे आने के बाद सिंपली आपको लेयर पे क्लिक करना है, उसके बाद मीडिया पे क्लिक करना है एंड इस बार वो वाला इफेक्ट लेना है जो कि आप लोगों ने लिंक से डाउनलोड करा, उसमें कोई सॉन्ग नहीं रहना चाहिए। सिंपली आपको सिर्फ इफेक्ट लेना है, ये ग्रीन स्क्रीन वाला, ठीक है, इसमें कोई सॉन्ग नहीं है। तो सिंपली इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद देख सकते हो ये स्क्रीन पे आ चुका है। इसको फुल स्क्रीन में करने के लिए यहाँ से इसको स्क्रॉल करेंगे एंड then split screen पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ये रेक्टेंगल पे क्लिक कर देना जो व्हाइट कलर का है इस पे, तो फुल स्क्रीन में ये हो जाएगा, देख सकते हो। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद आपको चले आना है रोटेट एंड मिररिंग ये वाले ऑप्शन पे, इस पे आपको क्लिक करना है एंड आपको सिंपली इस वाले पे एक बार क्लिक कर देना है। तो आपका रोटेट होकर के देख सकते हो इस कोने से ये इफेक्ट होना ये स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपली इसको एक बार बैक करेंगे और ग्रीन स्क्रीन को हटाने के लिए थोड़ा सा और स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा क्रोमा की, इस पे आपको क्लिक करना है एंड इसको यहाँ से इनेबल कर देना है। इनेबल करके इसको भी 30 पे रखेंगे, कुछ इस तरीके से आपको 30 कर लेना एंड ये नीचे वाले को 70 कर लेंगे इस तरीके से। एंड यहाँ से मैं बैक करूंगा और आपको प्ले करके दिखाता हूँ। अब ये इस कोने से सिर्फ ये इफेक्ट हो रहा था, अभी इससे भी होना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ से मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ।
तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लागे तू।
तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से इफेक्ट होना स्टार्ट हो गया, लेकिन अभी इसको अब देंगे यहाँ पे इसके सॉन्ग का नेम, जो सॉन्ग ये बज रहा है, ठीक है। तो इस सॉन्ग का नेम है तू मेरा कोई ना। तो अपना इस सॉन्ग का नाम देने के लिए सिंपली आपको यहाँ लेयर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे टेक्स्ट का ये ऑप्शन दिख जाता है, सिंपली इस पे क्लिक करेंगे एंड जो सॉन्ग का नेम है वो, वो यहाँ पे हम लोग इस तरीके से टाइप कर देंगे। तो यहाँ से मैंने सॉन्ग का नेम को इस तरीके से टाइप कर दिया है। करने के बाद सिंपली आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब इसको थोड़ा सा हम लोग जूम आउट कर लेंगे इस तरीके से, ताकि देखने में अच्छा लगे, और अपने स्क्रीन पे इस तरीके से सेट कर देना है। सेट करने के बाद अगर आपको इसी तरीके से अच्छा लग रहा है तो छोड़ देना इतना करके ही। अगर आपको इसको थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बनाना है तो सिंपली आपको यहाँ से स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करके आ जाना है। यहाँ पे देख सकते हो आउटलाइन का एक ऑप्शन है, इस पे इस पे आपको क्लिक करना है एंड then इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आप इसको घटा बढ़ा भी सकते हो जहां पे भी आपको अच्छा लगता है इस तरीके से।
घटा बढ़ा सकते हो। घटा इतना करने के बाद सिंपली आपको बैक करना है। बैक करने के बाद यहाँ पे आपको एक शैडो का ऑप्शन दिख जाता है, इस पर क्लिक करना है एंड इसको भी यहाँ से आप लोग इनेबल कर देना। इनेबल करने के बाद यहाँ पे आप लोग भी इसको घटा बढ़ा के देख लेना कि कहाँ पे आपको ये देखने में अच्छा लग रहा है। तो सिंपली मैं इसको इस तरीके से घटा बढ़ा लेता हूँ एंड इसको यहाँ पे मैं छोड़ देता हूँ। इतना करने के बाद सिंपली यहाँ पे एक और ऑप्शन मिल जाता है ग्लो। तो सिंपली ग्लो पे क्लिक करना है एंड आपको इसको भी इनेबल कर देना है। एंड यहाँ पे आप यहाँ पे कलर भी चेंज कर सकते हो, जो भी कलर में इसके बैकग्राउंड ग्लो को रखना है यहाँ से आप सेलेक्ट करके चेंज कर सकते हो। तो सिंपली मैं आपको एग्जांपल के लिए वही येलो कलर छोड़ दे रहा एंड इसको थोड़ा सा कम कर देंगे। तो देख सकते हो टेक्स्ट के पीछे येलो येलो कलर से दिखना स्टार्ट हो चुका है। इतना करने के बाद सिंपली अब हम लोग यहाँ से इसको बैक कर देंगे और जो हम लोगों ने टेक्स्ट को ऐड करा ये वाला, इसको भी खींच करके इस तरीके से अपने पूरे सॉन्ग पे कर देंगे। जितना भी बड़ा आपका सॉन्ग है उस तरीके से पूरे सॉन्ग पे आपको इस तरीके से खींच करके कर देना है। इतना करने के बाद मान करके चलो कि मैंने इसको खींच करके पूरे सॉन्ग पे कर दिया। कर लेने के बाद आना है आपको अपने सॉन्ग के स्टार्टिंग पॉइंट पे। अब हम लोगों को करना है इसके वॉइस में चेंजेस, ताकि हम लोग कॉपीराइट क्लेम से बच सके। अब ये यहाँ पे मेन पार्ट है, यहाँ से आप लोग ध्यान से समझना, ठीक है, तभी आप लोग कॉपीराइट क्लेम को बाईपास कर सकते हो। और अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं करा तो प्लीज एक लाइक जरूर से कर देना, क्योंकि बहुत ही ज्यादा डिटेल में आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूं ताकि आपको समझने में कोई भी दिक्कत ना आए। तो प्लीज एक लाइक जरूर से कर देना। तो अब हम लोग करेंगे इसके वॉइस को बाईपास ताकि क्लेम वगैरह ना आए। तो उसके लिए जो हम लोगों ने सॉन्ग को यहाँ पे डाला था, देख लो कौन से लेयर पे सॉन्ग है हमारा, यहाँ से आपको लेयर दिख जा रहा है। सिंपली अपने सॉन्ग के लेयर को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मेरा ये सॉन्ग का लेयर है, इसी में मेरा सॉन्ग है इस लेयर में। तो सिंपली इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा ऑप्शन स्पीड का, ये वाला। सिंपली आपको इस पे स्पीड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक पॉइंट इस तरीके से घटा देना है, सिर्फ एक पॉइंट आपको घटाना है कुछ इस तरीके से। घटाने के बाद सिंपली एक बार यहाँ से बैक करेंगे। ये सब स्टेप्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से ध्यान से देखना, ठीक है। बैक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाता है EQ का। तो यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो आपको ऑप्शन दिख जाएगा EQ, ये वाला ऑप्शन। इस पे आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाता है बास बूस्टर, ये वाला। तो सिंपली आपको इस पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली बैक कर देना। बैक करने के बाद यहाँ पे आपको रिवर्ब पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा स्प्रिंग रिवर्ब, ये वाला ऑप्शन। तो सिंपली आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली इसको यहाँ से बैक करेंगे और एक बार और बैक करेंगे। अब हम लोगों को यहाँ से हो चुका है हमारा लोफी सॉन्ग बन करके तैयार। इस तरीके से आप किसी भी सॉन्ग को लोफी में कन्वर्ट कर सकते हो, जिससे कि आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम स्ट्राइक नहीं आएगा। अब मैं आप लोगों को प्ले करके दिखा देता हूं कि फाइनली कंप्लीटली ये किस तरीके का बन करके तैयार हुआ है। तो मैं यहाँ से प्ले करता हूँ।
तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लागे, तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लागे।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस तरीके से लोफी सॉन्ग हमारा बन करके तैयार हो चुका है। अब इसको अपने गैलरी में लाने के लिए सिंपली आपको ऊपर कोने में ये एरो वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद सिंपली आप यहाँ पे रिजोल्यूशन सेलेक्ट कर लेना, जो भी रिजोल्यूशन में आपको ये चाहिए। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको सेव एज वीडियो पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारे गैलरी में सेव होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे हमारा लोफी सॉन्ग बन करके भी तैयार हो चुका है। आप जब इसको YouTube पे अपलोड करोगे तो आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम स्ट्राइक नहीं आएगा। तो ये था एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को प्लीज एक लाइक जरूर से कर देना एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। मैं आप लोगों के लिए कॉपी पेस्ट रिलेटेड वीडियोस लाते रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।